Welcome back guys. हम डिस इससे पहले हम डिसइंफेक्शन पढ़ रहे थे, ठीक है। डिसइंफेक्शन में हमने chlorination पढ़ चुके हैं, chlorination में हम प्रिंसिपल ऑफ chlorination पढ़ चुके हैं, मेथड्स ऑफ chlorination पढ़ चुके हैं। नाउ अब हम पढ़ेंगे breakpoint chlorination. Breakpoint chlorination होता क्या है, ठीक है। It is the point at which free residual chlorine appears, ठीक है, after entire combined chlorine residual has been completely destroyed. क्या होता है, वाटर में जो है तरह तरह के कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं। अब क्या होता है, जैसे ही ये क्लोरीन हम उसमें ऐड करेंगे, ठीक है, तो क्लोरीन जो है इन कंपाउंड के साथ रिएक्ट कर जाएगा। फिर एक ऐसी स्टेज आ जाएगी जब ये क्लोरीन जो है बाकी सारे कंपाउंड के साथ मिल चुके होंगे, तब एक स्टेज आएगी जहाँ पे जो है रेजिडुअल क्लोरीन बच जाएगा। उस पॉइंट को हम ब्रेक पॉइंट कहते हैं, ठीक है, और पूरे इस प्रोसेस को हम breakpoint chlorination कहते हैं, ठीक है। Next, the point when chlorine demand of water is met, ठीक है। क्या होता है, जब क्लोरीन, जब वाटर को जितना क्लोरीन चाहिए, जब वो डिमांड पूरी हो जाती है, उसको हम breakpoint chlorination कहते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, जब वो पॉइंट आ चुका है, जब सारे कंपाउंड के साथ ये क्लोरीन रिएक्ट कर चुका है, ठीक है, अब क्या होगा, एक पॉइंट आएगा जहाँ पर रेजिडुअल क्लोरीन बच जाएगा, ठीक है। अब आप उसमें जितना मर्जी क्लोरीन ऐड करें, ठीक है, तो वो क्लोरीन उसके साथ रिएक्ट करेगा ही नहीं, ठीक है। तो क्लोरीन जो है हमारा एज अ फ्री क्लोरीन पानी में प्रेजेंट रहेगा, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है हमारा superchlorination. Superchlorination same वही है, जब ब्रेक पॉइंट के बाद जब आप उसमें और ज़्यादा और ज़्यादा सुपर क्लोरीन मिलाते रहोगे तो उस कंडीशन को हम superchlorination कहते हैं, ठीक है। अब ये जो एडिशनल डोज है हम ये डाल क्यों रहे हैं, जब कोई भी ऐसा पानी होगा जो हैविली पॉल्यूटेड होगा। अब हैविली पॉल्यूटेड है, ऑब्वियस सी बात है, उसमें कंपाउंड्स जो अलग-अलग तरीके के हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होंगे, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही हम क्लोरीन डालेंगे तो उसके साथ रिएक्ट करेगा। अब बहुत सारे कंपाउंड हैं तो बहुत सारा क्लोरीन चाहिए होगा, इसलिए जो हम बहुत ज़्यादा से ज़्यादा क्लोरीन उसमें ऐड करते हैं, ठीक है। नाउ ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये टॉपिक, ठीक है। तो ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट होता क्या है, लेट्स चेक आउट, ठीक है। जो ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट है इसमें जो हम दोनों देखते हैं, कंबाइंड और फ्री क्लोरीन जो है हम इसमें इन दोनों के डिटर्मिनेशन करते हैं, ठीक है। चेकआउट करते हैं हम कि कितना फ्री क्लोरीन प्रेजेंट है और कितना उसमें कंबाइंड क्लोरीन प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस रिएजेंट को हम बनाते कैसे हैं, ये रिएजेंट एक्चुअली है क्या, ये जो रिएजेंट है ये ऑर्थोटोलिडीन है, एक रिएजेंट है जिसको कि हम डिसॉल्व करते हैं ten percent of H C L solution में, ठीक है। अब हमारे रिएजेंट तैयार है। अब रिएजेंट को तैयार करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको हम जो है जिस वाटर को हमें टेस्टिंग करना है कि एक्चुअली उसमें कितना क्लोरीन प्रेजेंट है एक्चुअली, ठीक है। अब जैसे ही हम इसको आ, आ, उसमें मिलाएंगे, ठीक है, अब एक पॉइंट देखेंगे आप इसमें कि point one M L reagent अगर हम वन एम एल के साथ मिलते मिलाते हैं तो ये रिएक्शन करने के बाद जो है येलो कलर देता है। और आपने बहुत सारी रिएक्शन देखी होगी। अभी आपने बायोकेमिस्ट्री में अगर ग्लूकोज टॉलरेंस जीटीटी किया होगा, ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट किया होगा, ठीक है, या ग्लूकोज के टेस्ट कैसे करते हैं, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि कलर चेंजेस आते हैं बहुत सारे। तो ऐसे ही इसमें होता है, जैसे ही रिएजेंट जो है वाटर के साथ मिलता है, ठीक है, तो ये येलो कलर देता है एज अ रिजल्ट, ठीक है। तो वो जो रिजल्ट आता है हमारा येलो कलर, उसकी इंटेंसिटी शो करती है कि कितना उसमें जो है क्लोरीन प्रेजेंट है। तो उस इंटेंसिटी, वो जो कलर हमारा है उसको हम मैचअप करते हैं स्टैंडर्ड्स, वेरियस स्टैंडर्ड्स होते हैं हमारे पास, पहले ही लिखे रहते हैं कि इस इंटेंसिटी का है तो इतना इसमें प्रेजेंट है, ठीक है। तो जो हमारा टाइम नोटिंग डाउन टाइम होता है रिजल्ट के लिए, ठीक है, वो विद इन टेन सेकेंड हो जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो ये क्लोरीन है, ये ऑर्थोटोलिडीन जो हमारा रिएजेंट है, ये क्या करता है, क्लोरीन के साथ जो है बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। तो विद इन टेन सेकेंड जो है ये उसके साथ रिएक्ट कर जाएगा। तो विद इन टेन सेकेंड जो है, टेन टू ट्वेंटी सेकेंड हम इसको जो है रिजल्ट को नोट डाउन करना पड़ता है। But if you are noting down the result after ten to fifteen minute, fifteen to twenty minute और, ठीक है, अगर आप पंद्रह से बीस मिनट बाद इस रिजल्ट को नोट डाउन करते हो तो क्या होगा, पहले टाइम में तो क्या होगा कि जो क्लोरीन है वो फ्री, जो हमारा सॉरी जो हमारा रिएजेंट है वो फ्री क्लोरीन के साथ रिएक्ट कर जाएगा। लेकिन अब जब वो फ्री क्लोरीन के साथ रिएक्ट कर चुका है तो बाकी जो कंबाइंड क्लोरीन होगा हमारा, ये रिएजेंट फिर उसके साथ जो है रिएक्ट करने लग जाएगा। फिर क्या होगा, ये हमारा जो है फॉल्स रिजल्ट देना शुरू कर देगा। तो इसलिए जो बेटर होता है कि विद इन टेन सेकेंड जो है हम रिजल्ट नोट डाउन कर लें, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है हमारा ऑर्थोटोलोडीन आर्सेनाइट टेस्ट, ठीक है। ये मॉडिफिकेशन है जो हम इससे पहले टेस्ट किया था ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट का, to identify free and combined chlorine separately. असल में इसे हमने किया क्यों, क्योंकि कई बार क्या होता है, जो पहले इससे पहले हमने ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट कर रहे थे उसमें जो है एरर आ जाता था। क्यों? क्योंकि उसमें जो है आयरन, नाइट्रेट्स, मैंगनीज जैसे जो कंपाउंड है वो जो है येलो कलर प्रोड्यूस करते थे, ठीक है। सो टू ओवरकम दिस, मतलब इस फॉल्ट को हम ओवरकम कर सकें, इसलिए हमने जो ऑर्थोटोलिडीन आर्सेनाइट टेस्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ozonation. ozonation जो है, ओजोन क्या है, ये एक पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। ये जो है, इससे हम जब पानी को ट्रीट करते हैं तो एक तो पानी के कलर में, ठीक है, और जो भी ओडर, टेस्ट, ऑर्गेनिक मैटर जो भी होगा ये उन सबको रिमूव कर देता है। और ये सबसे पावरफुल एजेंट है किसी भी वायरस को डिस्ट्रॉय करने के लिए। कितना डोसेज चाहिए होता है, कम से कम zero point two one point five milligram per litre of dosage चाहिए होता है, ठीक है। इसका पानी के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है, इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। इसका जो कॉस्ट है वो हाई है, इसलिए जो है काफ़ी कंट्रीज़ इसे यूज़ करती हैं, पर डेवलपिंग कंट्रीज़ या जो डेवलपिंग डेवलप कर रहे हैं अभी वो इस प्रक्रिया को यूज़ नहीं करते, ozonation को, ठीक है।
और नेक्स्ट गाइस इसमें अभी एक टॉपिक और है यूवी रेस। यूवी रेस को भी जो है हम यूज़ करते हैं वाटर के डिसइंफेक्शन के लिए, ठीक है। सर्टेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे कि मैंने आपको डिसइंफेक्शन की डेफिनेशन बताई थी कि वेरियस टाइप ऑफ वायरसेस और माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं, तो यूवी रेज जो है इन वायरसेस को जो है डिस्ट्रॉय कर देती है, ठीक है। आप कैसे डिस्ट्रॉय करती है, like by destroying their DNA और certain proteins in their cell walls, ठीक है, उनको जो है डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो आपने आज के टाइम पे बहुत सारे आरओ सिस्टम देखे होंगे जिसमें जो है एक यूवी चैनल अलग से लगा रहता है, ठीक है। तो यूवी चैनल क्या करता है, ये पूरा इसमें यूवी रेज होती हैं, पानी इसके थ्रू पास होता है, ठीक है, और ये यूवी रेज जो हैं जितने भी बैक्टीरियाज होंगे और वायरसेस होंगे उन सबको किल कर देगा, ठीक है गाइस। ओके, थैंक यू। मुझे लगता है आपको ये वीडियो समझ आई होगी, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे जो है आइदर बाई मैसेज और बाई वॉइस रिकॉर्डिंग जो है आप मुझसे क्वेश्चनिंग कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you guys.